तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास angular की ये लेक्चर सीरीज चल रही है, तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं passing data from child to parent component. भाई देखो, अपने पार्ट नंबर 23 के अंदर, मतलब प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने बात की थी passing data from parent to child component, लेकिन आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं passing data from child to parent component. मतलब जो प्रीवियस वीडियो थी उसका टोटल अपोजिट हम आज के लेक्चर के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि भाई देखो, प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या सीखा था कि पेरेंट का डेटा, मतलब पेरेंट कंपोनेंट से डेटा हमें अपने चाइल्ड कंपोनेंट में किस तरह से पास करना है। लेकिन आज के लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि भाई अगर हमें अपने चाइल्ड से चाइल्ड कंपोनेंट से डेटा ट्रांसफर करना है अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर, तो वो काम हम किस तरह से करेंगे। तो भाई देखो, ये दोनों कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर किसी ने हमारा प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले आप हमारा प्रीवियस लेक्चर देख लो, उसके बाद इस लेक्चर के ऊपर आओ। क्योंकि मैंने क्या बताया, angular एप्लीकेशंस के अंदर पेरेंट से चाइल्ड में भी डेटा ट्रांसफर किया जाता है और चाइल्ड से डेटा पेरेंट में भी ट्रांसफर किया जाता है। लेकिन भाई एक बात मैं आपको बताता जाऊं, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था ना, passing data from parent to child component, वो इस लेक्चर से डिफरेंट था। मतलब अगर हमें पेरेंट से चाइल्ड में डेटा पास करना है तो उसका तरीका डिफरेंट होता है, और अगर हमें चाइल्ड से डेटा पेरेंट में पास करना है तो उसका तरीका डिफरेंट होता है। तो आप ऐसा इमेजिन नहीं करना कि जो तरीका हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था उसी तरीके का कोई तरीका इस लेक्चर में होगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये हमारा पार्ट नंबर 24 और मैं हूं आपके सर मोहम्मद आदिल, और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, इसके प्रैक्टिकल के ऊपर आने से पहले सबसे पहले मैं आपको इसका एक सिनेरियो समझाता हूं, मतलब एक डायग्राम से इसका थोड़ा सा आपको ओवरव्यू देता हूं, उसके बाद जाते हैं हम इसके प्रैक्टिकल के ऊपर। तो भाई देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, passing data to parent. तो भाई देखो, इसके अंदर भी हमारे पास क्या होगा, एक पेरेंट कंपोनेंट होगा और हमारे पास एक चाइल्ड कंपोनेंट होगा। तो भाई देखो, इस केस में अब हम क्या करेंगे, अब हम चाइल्ड का डेटा कहाँ पे पास करेंगे, अपने पेरेंट कंपोनेंट में पास करेंगे। मतलब हम कुछ डेटा बनाएंगे अपने चाइल्ड कंपोनेंट में और उसको ट्रांसफर करेंगे, पास करेंगे अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर। ठीक हो गया। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया कि भाई अब हम चाइल्ड कंपोनेंट का डेटा पेरेंट कंपोनेंट में पास करेंगे, लेकिन किस तरह से पास करेंगे, मतलब angular के अंदर इस चीज को इंप्लीमेंट किस तरह से करेंगे। यहाँ पे देखो भाई, हम पता है क्या करेंगे, हम चाइल्ड कंपोनेंट से अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर एक इवेंट भेजेंगे। इवेंट मतलब आपको पता है कि इवेंट क्या होता है, एक फंक्शन होता है। मतलब हम चाइल्ड कंपोनेंट से एक इवेंट ट्रांसफर करेंगे कहां पे, अपने पेरेंट कंपोनेंट में, और इसी इवेंट के अंदर क्या होगा, हमारा डेटा होगा। कौन सा डेटा जो हम अपने चाइल्ड से पेरेंट में पास करना चाह रहे हैं, वो डेटा बेसिकली कौन लेकर जाएगा, वो डेटा लेकर जाएगा हमारा ये इवेंट। मतलब मैं अपने चाइल्ड कंपोनेंट में एक इवेंट बनाऊंगा और उस इवेंट के अंदर मैं कुछ डेटा पास करूंगा, और वो इवेंट मैं कहां पे एक्सेस करूंगा, अपने पेरेंट कंपोनेंट में एक्सेस करूंगा। तो इस तरह से क्या होगा कि जब मैं इवेंट एक्सेस कर लूंगा तो इसका मतलब चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर जो डेटा था वो भी मैं अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर एक्सेस कर लूंगा।
ठीक है, तो ये एक सेकंड सिनेरियो अपने माइंड में रखना। अब आ जाओ, अब मैं इसको थोड़ा सा डिटेल में समझाता हूं, तो आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया कि भाई मैं अपने चाइल्ड कंपोनेंट से एक इवेंट पास करूंगा हमारे पेरेंट कंपोनेंट के अंदर, और इसी इवेंट के अंदर क्या होगा, हमारा डेटा होगा। कौन सा डेटा, जो मैं अपने चाइल्ड से पेरेंट कंपोनेंट में पास करना चाह रहा हूं। तो भाई देखो ये इवेंट मैं बनाऊंगा कहां पे, भाई देखो ये इवेंट मैं बनाऊंगा हमारे चाइल्ड कंपोनेंट की जो टीएस फाइल होती है ना, child dot component dot TS, जिसके अंदर हमारी क्लास होती है, ठीक है, इसके अंदर मैं बनाऊंगा अपना इवेंट। और इवेंट मैंने क्या बताया क्या होता है, एक फंक्शन होता है। और देखो ये इवेंट हम बनाएंगे कैसे, भाई देखो हमारे पास angular के अंदर यहाँ पे क्लास होती है जिसका क्या नाम है, इवेंट एमिटर क्लास। इस इवेंट एमिटर क्लास की मदद से मैं क्या बनाऊंगा, इवेंट बनाऊंगा। कौन सा इवेंट, जिसके अंदर हमारे पास डेटा होगा, और वो इवेंट मैं कहां पे बनाऊंगा, अपनी child dot component dot TS में बनाऊंगा। कैसे बनाऊंगा, इवेंट एमिटर क्लास की मदद से बनाऊंगा, ठीक है। तो भाई देखो जब मैंने ये इवेंट बना लिया अपनी इवेंट एमिटर क्लास की मदद से, तो अब इस इवेंट को मुझे पास करना है अपने चाइल्ड से कहां पे, पेरेंट में, क्योंकि मैंने क्या बताया ये इवेंट अभी मैं कहां पे बना रहा हूं, अपने चाइल्ड कंपोनेंट में बना रहा हूं, लेकिन भाई इसको मुझे अपने पेरेंट में भी तो पास करना है ना, तो उसके लिए मैं कॉन्सेप्ट यूज करूंगा आउटपुट डेकोरेटर का। भाई देखो जिस तरह प्रीवियस लेक्चर के अंदर जब हम पेरेंट का डेटा चाइल्ड में पास कर रहे थे तो वहां पे हम चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर इनपुट डेकोरेटर का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे थे, लेकिन अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे डेटा चाइल्ड कंपोनेंट से कहां पे पास करना है, पेरेंट में पास करना है। मतलब पहले चाइल्ड कंपोनेंट इनपुट ले रहा था, मतलब डेटा रिसीव कर रहा था, लेकिन अब चाइल्ड कंपोनेंट डेटा थ्रो कर रहा है, मतलब डेटा आउटपुट में भेज रहा है कहां पे, हमारे पेरेंट में। तो उस कॉन्सेप्ट के लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा आउटपुट डेकोरेटर। और एक बात आपने याद रखनी है, ये इंटरव्यूज के अंदर भी पूछा जाता है, इनपुट और आउटपुट डेकोरेटर्स दोनों कहां पे यूज किए जाते हैं, चाइल्ड कंपोनेंट्स के अंदर यूज किए जाते हैं, ठीक है। मतलब इवेंट मैं बनाऊंगा इवेंट एमिटर क्लास की मदद से, कहां पे, अपने child dot component dot TS के अंदर, लेकिन इस इवेंट जिसके अंदर डेटा है उसको मैं अपने चाइल्ड से पेरेंट में किस तरह से भेजूंगा, आउटपुट डेकोरेटर की मदद से। अच्छा भाई सपोज करो कि आउटपुट डेकोरेटर की मदद से मैंने चाइल्ड कंपोनेंट में जो भी डेटा था वो पेरेंट में एक्सेप्ट कर लिया, तो भाई देखो जो डेटा है वो पेरेंट कंपोनेंट के पास आ गया है, लेकिन अब चाइल्ड का डेटा मैं अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर डिस्प्ले किस तरह से करवाऊंगा। भाई यहाँ पे देखो आपको पता है ना कि जो भी हमारे चाइल्ड कंपोनेंट्स होते हैं उसको हम कॉल कहाँ पे करते हैं, अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर। और पेरेंट कंपोनेंट हमारे पास कौन सा होगा, हमारा ऐप कंपोनेंट, ये याद रखना। मतलब चाइल्ड कंपोनेंट कोई भी हो सकता है, हमारा कस्टम कंपोनेंट हो सकता है, लेकिन पेरेंट कंपोनेंट में किसकी बात कर रहा हूं, ऐप कंपोनेंट की बात कर रहा हूं। तो भाई पेरेंट कंपोनेंट के अंदर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे इस तरह से अपने चाइल्ड को कॉल करेंगे। मतलब सपोज करो कि मेरे चाइल्ड कंपोनेंट का क्या नाम रखा है मैंने, चाइल्ड, तो इस तरह से हम उसको कॉल करेंगे ना अपने पेरेंट के अंदर ऐप हाइफन चाइल्ड। तो भाई देखो ये जो मैंने इवेंट पास किया था अपने चाइल्ड से पेरेंट में, तो इस इवेंट को मैं एक्सेस कैसे करूंगा पेरेंट के अंदर। भाई यहाँ पे देखो पेरेंट के अंदर यहाँ पे मैंने अपना चाइल्ड कंपोनेंट कॉल किया हुआ है ना, और इस चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर मैं किस तरह से इस इवेंट को एक्सेस करूंगा, यहाँ पे देखो भाई, देखो ऐप चाइल्ड और इवेंट, आपको पता है ना इवेंट हम यूज करते हैं पेरेंथीसिस के अंदर। तो पेरेंथीसिस के अंदर ये जो इवेंट है जो मैं अपने चाइल्ड से कहां पे पास कर रहा हूं, पेरेंट में पास कर रहा हूं। तो इस इवेंट को मैं यहां पे जब मैं अपने चाइल्ड कंपोनेंट को कॉल कर रहा हूं कहां पे, हमारे पेरेंट कंपोनेंट के अंदर, वहां पे मैं इस इवेंट को एक्सेस कर लूंगा। तो भाई देखो ये चाइल्ड कंपोनेंट है, इसको मैं कॉल कहां पे कर रहा हूं, अपने पेरेंट कंपोनेंट में। इसका मतलब ये इवेंट भी एक्सेस कहां पे हो रहा है, हमारे पेरेंट कंपोनेंट में। और मैंने क्या बताया था कि भाई ये वाला जो इवेंट है ये क्या करता है, हमें कोई डेटा रिटर्न करता है। इसका मतलब जब मैं इस तरह से अपने पेरेंट कंपोनेंट में चाइल्ड कंपोनेंट को कॉल करूंगा तो ये वाला इवेंट चलेगा और इस इवेंट के अंदर जो भी डेटा होगा उसको मैं अपने पेरेंट कंपोनेंट की एचटीएमएल फाइल के अंदर रेंडर करवा लूंगा, डिस्प्ले करवा लूंगा। तो भाई ये है डायग्राम, ठीक है। अगर आपको ये फर्स्ट टाइम में समझ में ना आई तो इसको रिवाइंड करके एक दफा जरूर देख लेना, क्योंकि कॉन्सेप्ट यही है। क्योंकि इसी डायग्राम को जब मैं प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो भाई इस डायग्राम को आपने अपने माइंड में रखना है और आप इसी को मैं इंप्लीमेंट करके दिखाता हूं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। तो यहाँ पे आ जाओ, तो यहाँ पे देखो ये मेरा न्यू ऐप वाला प्रोजेक्ट angular का प्रोजेक्ट ओपन किया हुआ है जिसके अंदर हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखो app dot component dot H T M L file भी ओपन है और यहाँ पे देखो app dot component dot T S file भी ओपन है, मतलब ये हमारा पेरेंट कंपोनेंट है। और देखो जो हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर किया था वो सारा कोड मैंने यहाँ से कमेंट आउट किया हुआ है, यहाँ पे भी कमेंट आउट किया हुआ है। और देखो ये जो एच टी एम एल फाइल है हमारे ऐप कंपोनेंट की, वो सारा डेटा भी मैंने यहाँ पे कमेंट किया हुआ है। तो भाई देखो अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे सबसे पहले अपना एक चाइल्ड कंपोनेंट बनाना है, ठीक है। तो चाइल्ड कंपोनेंट किस तरह से बनाएंगे, यहाँ पे आ जाओ हमारे टर्मिनल में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ एन जी स्पेस देके जी जनरेट और उसके बाद सी फॉर कंपोनेंट, और फिर मैं अपने कंपोनेंट का नाम यहाँ पे रखता हूँ चाइल्ड टू। भाई देखो मैं अपने कंपोनेंट का नाम चाइल्ड टू क्यों रख रहा हूँ, क्योंकि चाइल्ड नाम से मेरे पास कंपोनेंट पहले से मौजूद है और वो कंपोनेंट हमने अपने प्रीवियस लेक्चर के अंदर यूज किया था, तो इसलिए मैं इसके आगे क्या लगा रहा हूँ, टू। तो अब यहाँ पे आके एंटर करते हैं, इस कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये कंपोनेंट हमारे पास क्रिएट हो चुका है, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। चार फाइल्स हैं और इसको app dot module dot T S के अंदर ऐड कर दिया गया है इस चाइल्ड टू वाले कंपोनेंट को, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ये, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, तो यहाँ पे देखो आपको ये चाइल्ड टू कंपोनेंट नजर आ रहा है, ठीक है। ये वाला जो लास्ट क्लास में था इसको मैं बंद कर लेता हूँ, ठीक है। देखो चाइल्ड टू, इसकी H T M L file open कर लेते हैं और इसकी टी एस फाइल ओपन कर लेते हैं। तो भाई देखो इसका सेलेक्टर क्या है, ऐप चाइल्ड टू। तो मैं यहाँ पे आता हूँ अपने ऐप कंपोनेंट के अंदर, ठीक है, और यहाँ पे मैं इस तरह से इसको कॉल कर लेता हूँ, ठीक है, ऐप चाइल्ड टू, ठीक हो गया। तो अगर मैं इसको एन जी सर्व करके टर्मिनल पे रन करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आके मैं कहता हूँ एन जी सर्व और यहाँ पे आके एंटर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारी ये एप्लीकेशन लोकल होस्ट पे रन हो चुकी है। मैं ब्राउजर पे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखो आपको रिजल्ट नजर आ रहा है चाइल्ड टू वर्क्स, ठीक है। अब देखो अब हमें क्या करना है, अगर मैं आपको यहाँ पे दोबारा डायग्राम दिखाऊं, ठीक है, तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, एक इवेंट बनाना है और वो इवेंट मैं कहाँ पे बनाऊंगा, अपनी चाइल्ड की जो कंपोनेंट डॉट टी एस फाइल होती है उसके अंदर। और इवेंट बनाने के लिए मैं यहाँ पे इवेंट एमिटर की क्लास का यूज करूंगा। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, मैं चलता हूँ अपनी चाइल्ड कंपोनेंट की जो टी एस फाइल है, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ।
तो भाई देखो, अब सबसे पहले आपने पता है क्या करना है। सबसे पहले ये जो आपके पास angular स्लैश कोर की लाइब्रेरी है ना, इसके अंदर से आपको इवेंट एमिटर का ये जो क्लास है उसको एक्सेस करना है, ठीक है। किस तरह से यहाँ पे देखो इवेंट एमिटर, क्योंकि इसके बगैर आपका वो जो इवेंट है जिसके अंदर डेटा होगा वो आप यहाँ पे क्रिएट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो अब नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो ये हमारी जो क्लास है इसके अंदर मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं यहाँ पे पब्लिक, ठीक है, और यहाँ पे मैं इसका नाम रखता हूँ चाइल्ड इवेंट, ठीक है। ये हमारा इवेंट होगा, ठीक है। लेकिन इसको मैं क्रिएट किस तरह से करूंगा, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे जो इवेंट एमिटर की क्लास है, ठीक है, इसका मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास कर देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ये इवेंट एमिटर की क्लास है ना, इसके ऑब्जेक्ट के थ्रू मैंने यहाँ पे क्या किया, अपना ये इवेंट क्रिएट कर लिया। और इस इवेंट का मैंने नाम क्या रखा है यहाँ पे, चाइल्ड इवेंट। आप इसको प्रॉपर्टी भी कह सकते हो, लेकिन ये बेसिकली हमारा क्या है, इवेंट है। और भाई देखो मैंने क्या बताया था, इस इवेंट को, इस चाइल्ड इवेंट को मुझे कहाँ पे पास करना है, अपने पेरेंट में पास करना है, ठीक है। और उसके लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा आउटपुट डेकोरेटर का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं यहाँ पे आउटपुट को भी इस angular स्लैश कोर की मॉड्यूल में से निकाल लेता हूँ, ठीक है। किस तरह से यहाँ पे देखो आउटपुट, ठीक हो गया, इसको मैंने यहाँ से निकाल लिया। और अब देखो आउटपुट मैं कहाँ पे लगाऊंगा, ये जो मैंने इवेंट बनाया ना चाइल्ड इवेंट, इसके शुरू में देखो यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ आउटपुट, और ये आपके पास डेकोरेटर है, फंक्शन है, तो इसके आगे आपने यहाँ पे क्या लगा दिया, पेरेंथीसिस, ठीक हो गया। तो अब आउटपुट डेकोरेटर लग गया, इसका मतलब अब ये इवेंट मैं कहाँ पास कर रहा हूँ, अपने चाइल्ड से पेरेंट में पास कर रहा हूँ। लेकिन भाई देखो अभी इस इवेंट के अंदर कोई डेटा मौजूद नहीं है, समझ रहे हो, मतलब ये इवेंट आप समझ लो कि अभी बिल्कुल खाली है। तो भाई मैं क्या करता हूं, मैं कहता हूं कि भाई एक बटन होना चाहिए हमारे child component dot H T M L file के अंदर, और जब मैं उस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा ना तो ये वाला इवेंट चलेगा, और इस इवेंट के साथ मैं कुछ डेटा पास करूंगा। किस तरह से, यहाँ पे आ जाओ, ये जो इसकी एच टी एम एल फाइल है, ठीक है, यहाँ पे आओ, देखो यहाँ पे मैं बनाता हूँ एक बटन, क्या बनाता हूँ, एक बटन बनाता हूँ, और इसके अंदर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ एक मैसेज सेंट इवेंट। क्या पास कर दिया, सेंड इवेंट। और अब यहाँ पे आ जाओ, इसके अंदर यहाँ पे मैं क्लिक इवेंट को एक्सेस करता हूँ, ठीक है, क्लिक इवेंट को एक्सेस करता हूँ, और मैं यहाँ पे कहता हूँ कि मैं एक अपना इवेंट बना रहा हूँ जिसका नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ फायर इवेंट, ठीक है। ये इवेंट अभी मैंने बनाया नहीं है इसलिए यहाँ पे देखो ये क्या हो रहा है, एरर आ रहा है। तो भाई देखो इसी नाम को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, अपनी टीएस फाइल में चलता हूँ, और यहाँ पे देखो इस नाम से मैं ये एक इवेंट बना लेता हूँ, ठीक है, इवेंट बना लिया। और अब देखो अब मैं यहाँ पे क्या कहता हूँ, this dot child event, ठीक है, ये जो हमारा चाइल्ड इवेंट है जो मैंने इवेंट एमिटर क्लास की मदद से बनाया था, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ, और इसके साथ यहाँ पे देखो मैं एक मेथड यूज करता हूँ, एक फंक्शन यूज करता हूँ एमिट, ठीक है, और इसके अंदर मैं एक मैसेज पास कर देता हूँ, और मैसेज में मैं अपने चैनल का नाम पास कर देता हूँ लर्निंग नेवर एंड्स। मतलब देखो समझना कि यहाँ पे हो क्या रहा है, ठीक है, गौर से समझना। देखो मैंने क्या किया, पहले एक चाइल्ड इवेंट बनाया, किसकी मदद से, इवेंट एमिटर क्लास की मदद से, और आउटपुट डेकोरेटर लगा के मैं इसको कहाँ पे पास कर रहा हूँ, अपने चाइल्ड से पेरेंट में पास कर रहा हूँ। और देखो फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने यहाँ पे एक बटन बनाया, ठीक है, ये बटन बनाया, इस बटन के अंदर टेक्स्ट क्या पास कर दिया, सेंड इवेंट। और मैं कह रहा हूं जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक होगा ना तो ये वाला इवेंट चलेगा, मतलब ये वाला एक इवेंट फंक्शन चलेगा जिसका मैंने नाम क्या रखा है, फायर इवेंट। और देखो इसको मैंने कहाँ पे बनाया, इसको मैंने बनाया यहाँ पे। मतलब देखो मैं कह रहा हूँ जैसे ही ये फायर इवेंट चलेगा ना, ठीक है, जैसे ही फायर इवेंट चलेगा तो क्या होगा, इस इवेंट को मैं एमिट करवा रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे देखो इस इवेंट को मैं एमिट करवा रहा हूं। भाई देखो एमिट का क्या मतलब है, एमिट का मतलब होता है थ्रो करना। तो मतलब ये इवेंट हमारे पास थ्रो होगा, कहां पे थ्रो होगा, हमारे पेरेंट में। और देखो मैं यहाँ पे कुछ डेटा भी थ्रो करवा रहा हूं, मतलब मैं सिर्फ इवेंट थ्रो नहीं करवा रहा, बल्कि यहाँ पे देखो इवेंट के साथ मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग पास कर रहा हूं जिसका क्या नाम है, लर्निंग नेवर एंड्स। तो ये जो चाइल्ड इवेंट है ये एमिट कहाँ पे हो रहा है, ये हो रहा है हमारे पेरेंट के अंदर। तो भाई देखो अब मैं इसको, इस चाइल्ड इवेंट को एक्सेस किस तरह से करूंगा और मुझे एक्सेस कहाँ पे करना है, पेरेंट के अंदर। तो भाई देखो मैं आता हूं अपने app dot component dot H T M L के अंदर। देखो यहाँ पे मैं अपने ऐप चाइल्ड को क्या कर रहा हूँ, एक्सेस कर रहा हूँ। तो भाई देखो अब इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं इवेंट बनाता हूँ और इवेंट के अंदर देखो मैं वही पास करता हूँ चाइल्ड इवेंट। और ये देखो ये चाइल्ड इवेंट कहाँ से आ रहा है, ये चाइल्ड इवेंट आ रहा है यहाँ से, मतलब ये जो हमारा चाइल्ड कंपोनेंट है यहाँ से देखो ये जो चाइल्ड इवेंट है इसको मैं कहाँ पे पास कर रहा हूँ, इसको मैं पास कर रहा हूँ ये जो हमारा ऐप चाइल्ड टू है जहां पे मैं अपने चाइल्ड कंपोनेंट को कॉल कर रहा हूँ, यहाँ पे देखो मैं उस इवेंट को एक्सेस कर रहा हूँ। लेकिन भाई देखो ये वाला जो इवेंट है ये हमारे पास क्या एमिट कर रहा है, आप यहाँ पे देखो ये हमारे पास एक स्ट्रिंग वैल्यू एमिट कर रहा है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो उसके लिए इस डबल कोट के अंदर मैं यहाँ पे एक प्रॉपर्टी यहाँ पे डिफाइन करता हूं, मैं कहता हूं मैसेज, और इसके अंदर मैं यहाँ पे पास कर देता हूं डॉलर इवेंट। भाई देखो आप समझना कि यहाँ पे हो क्या रहा है। भाई देखो ये जो मैंने लर्निंग नेवर एंड्स पास किया था ना, ये जो मेरा डेटा था, तो ये वाला जो डेटा है ना ये पता है कहाँ पे जाके स्टोर होगा, ये स्टोर होगा इस इवेंट ऑब्जेक्ट के अंदर, मतलब इस इवेंट वेरिएबल के अंदर। और इस इवेंट वेरिएबल के अंदर जो लर्निंग नेवर एंड्स स्टोर हो रहा है वो मैं कहाँ पे गेट कर रहा हूँ, एमएसजी, मतलब मैसेज मैंने शॉर्ट में लिखा है। लेकिन भाई देखो अभी इसके अंदर एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि ये जो मैसेज वाली प्रॉपर्टी है ना ये अभी तक मैंने अपने ऐप कंपोनेंट के अंदर डिफाइन नहीं की। तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, देखो अपने ऐप कंपोनेंट की जो टीएस फाइल है उसके अंदर आते हैं और यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं कहता हूं पब्लिक, ठीक है, और प्रॉपर्टी का नाम क्या है एमएसजी, और इसके अंदर मैं सिंपल एम्प्टी स्ट्रिंग पास कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये मैंने मैसेज की प्रॉपर्टी बना ली और अब इसको यहाँ पे देखो अपने ऐप कंपोनेंट एचटीएमएल फाइल के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पे देखो अब ये जो एरर आ रहा था वो चला गया, क्योंकि भाई देखो मैंने क्या बताया, यहाँ पे देखो जो मेरा चाइल्ड कंपोनेंट है इसके अंदर ये जो मैं लर्निंग नेवर एंड्स का डेटा भेज रहा हूँ ये कहाँ पे जाके स्टोर होगा, ये स्टोर होगा इस डॉलर इवेंट के अंदर, और यहां से मैं ये डेटा कहाँ पे पास कर रहा हूँ, एमएसजी के अंदर। तो अब देखो इस एमएसजी को मैं एक्सेस करता हूं यहाँ पे, ये जो हमारा ऐप कंपोनेंट है इसके अंदर मैं यहाँ पे एक एच टू का टैग बनाता हूँ, ठीक है, शॉर्ट में लिखते हैं एच टू, और इसके अंदर इंटरपोलेशन ओपन करता हूँ, और वो जो एम एस जी की प्रॉपर्टी थी जिसके अंदर हमारे पास डेटा कहाँ से आ रहा है, हमारे चाइल्ड कंपोनेंट से आ रहा है, और उसको मैं यहाँ पे इस तरह से रिसीव कर रहा हूँ, और इस मैसेज को, ये जो प्रॉपर्टी थी इसको मैं कहाँ पे एक्सेस कर रहा हूँ, हमारे पेरेंट कंपोनेंट के अंदर, जो कि हमारा है ऐप कंपोनेंट। तो मतलब देखो मैसेज के अंदर ये जो डेटा आ रहा है ये बेसिकली आ कहाँ से रहा है, ये आ रहा है हमारे चाइल्ड कंपोनेंट में से, ठीक है, यहां से आ रहा है। और इसके लिए मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे देखो इवेंट एमिटर की क्लास यूज की और आउटपुट डेकोरेटर का यूज किया, ठीक है। तो भाई अब देखो, अब मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आते हैं ब्राउजर में, ठीक है, इसको मैं एक दफा रिफ्रेश कर देता हूँ। तो भाई देखो अभी आपको यहाँ पे कुछ भी नजर नहीं आ रहा, ठीक है, लेकिन जैसे ही मैं सेंड इवेंट पे क्लिक करूंगा तो क्या होगा, हमारे चाइल्ड से डेटा कहाँ पे आ जाएगा, हमारे पेरेंट में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो सेंड इवेंट के ऊपर क्लिक करता हूं तो ये देखो app component dot H T M L में यहाँ पे देखो टॉप पे मैंने इस तरह से एक्सेस किया था, तो यहाँ पे देखो आपको क्या नजर आ रहा है, लर्निंग नेवर एंड्स, क्योंकि यहाँ पे देखो सबसे एंड में क्या नजर आ रहा है, चाइल्ड टू वर्क्स। और ये हमें कैसे मिल रहा है, ये हमें मिल रहा है यहाँ पे अगर आप देखो, ये मैंने अपना ऐप चाइल्ड टू को कॉल किया है ना, ऐप चाइल्ड टू को कॉल किया है, तो अगर आप यहाँ पे देखो चाइल्ड टू के अंदर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो चाइल्ड वर्क्स, और यहाँ पे बटन भी बनाया हुआ है हमने। तो जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो वो जो इवेंट है उसके अंदर जो भी डेटा है वो यहाँ पे पास हो रहा है, एमएसजी के अंदर स्टोर हो रहा है, और इस एमएसजी को मैं यहाँ पे एच टू के अंदर डिस्प्ले करवा रहा हूँ। तो भाई इस तरह से आप क्या करते हो, इस तरह से आप चाइल्ड का डेटा पेरेंट में पास करते हो, और यही मैंने आपको यहाँ डायग्राम में भी दिखाया, ठीक है। देखो इसी तरह से एक्सेस किया था ना, ऐप चाइल्ड को मैंने एक्सेस किया पेरेंट में, और फिर मैंने यहाँ पे वो जो इवेंट था चाइल्ड इवेंट उसको कॉल किया, और उसके बाद मैंने यहाँ पे मैसेज प्रॉपर्टी बनाई, उसके अंदर डेटा गेट किया और उसको अपने पेरेंट कंपोनेंट के अंदर डिस्प्ले करवा दिया। तो भाई अब आपको ये डायग्राम और अच्छे से समझ में आ गई होगी, क्योंकि मैंने इसका प्रैक्टिकल भी आपको करके दिखा दिया। तो भाई देखो जो कॉन्सेप्ट हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था ना, passing data from parent to child, वो थोड़ा ज्यादा आसान था, लेकिन ये थोड़ा सा मुश्किल इसलिए है क्योंकि इसके अंदर मैं एक एक्स्ट्रा चीज यूज कर रहा हूँ, इवेंट एमिटर क्लास, और इसके अंदर हम इवेंट का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं। और भाई देखो इवेंट का कॉन्सेप्ट इसीलिए हम यूज कर रहे हैं क्योंकि अगर आप एक चीज नोटिस करो, देखो चाइल्ड टू के अंदर हम अपना पेरेंट कॉल नहीं कर रहे हैं, मतलब ये जो मेरा चाइल्ड कंपोनेंट है इसके अंदर मैं अपना पेरेंट कॉल नहीं कर सकता, इसलिए हमें इवेंट का सहारा लेना पड़ा। क्योंकि अगर आप प्रीवियस लेक्चर की बात करो तो वहां पे हम अपने ऐप कंपोनेंट के अंदर चाइल्ड कंपोनेंट को कॉल कर रहे थे, इसलिए पेरेंट का डेटा चाइल्ड में भेजना आसान है, लेकिन चाइल्ड का डेटा पेरेंट में भेजना वो थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन भाई अगर आप इसकी प्रैक्टिस करोगे और इस डायग्राम को, इस लेक्चर को अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बिल्कुल इस कॉन्सेप्ट को समझने में मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो अगर इस लेक्चर के अंदर कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछ लेना। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखना। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज़।